नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। श्रीनगर की मशहूर डल झील में शनिवार सुबह लगी भीषण आग में कम से कम पांच हाउस बोट जलकर राख हो गई हैं। दावा किया जा रहा है कि झील के घाट नंबर 9 पर खड़ी एक हाउस बोट में सबसे पहले आग लगी, जो तेजी से फैल गई और आसपास के चार हाउस बोट्स को अपनी चपेट में ले लिया। पांचों बोट जलकर खाक हो गई हैं, जिसकी वजह से कुछ देर के लिए पर्यटकों में डर का माहौल बन गया था। आग लगने के कारणों का फिलहाल जांच की जा रही है। हालांकि शुरुआती रिपोर्ट से पता चला है कि आग लगने का कारण शॉर्ट सर्किट हो सकता है। इससे अधिक जानकारी की प्रतीक्षा हो रही है। सूचना मिलने के तुरंत बाद अग्निशमन विभाग की टीम मौके पर पहुंची और आग को काबू किया। डल झील की हाउस बोट्स में लगी आग की इस घटना में कोई जान माल का नुकसान नहीं हुआ है। हालांकि पांचों बोट्स जल गईं, जिसकी वजह से वित्तीय नुकसान हुआ है। बताया गया है कि इससे करोड़ों का नुकसान हुआ है। घटना के समय बोट पर कोई नहीं था। अपने ऐतिहासिक महत्व और सांस्कृतिक मूल्य के लिए जाने जाने वाली डल झील के पास पहुंचे पर्यटक हाउस बोट के जरिए ही भ्रमण करते हैं। इसकी बनावट भी बेहद खास होती है और इसके रूपरेखा श्रीनगर के इतिहास से मैच करती है। आग लगने के समय झील के किनारे कई बोट खड़ी थी। आपको बता दें कि श्रीनगर की डल झील पर्यटन के लिहाज से बेहद लोकप्रिय है। Jammu Kashmir की वादियों में घूमने आने वाले लोगों के लिए यह पर्यटन का मुख्य केंद्र भी है। साल के अधिकतर समय तक जमी रहने वाली इस झील में बर्फबारी का लुत्फ उठाना पर्यटकों के लिए खास तौर पर रोमांचकारी होता है। यहाँ की हाउस बोट में सुबह सुबह आग लगने के बाद दहशत का माहौल बन रहा था। हालांकि अग्निशमन कर्मियों की तत्परता की वजह से इस पर तुरंत काबू पा लिया गया।